आउजब बिल्लाह, हमिने श्याइतों ने लाइना वजीम, बिसमिल्लाह रह्मान रह्मान रह्म, असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स, आई होग की आप सब लोग खेरियत से होंगे आज मैं क्लास फिफ्ट के एसस्टी पढ़ाने जारी हूँ, क्लास फिफ्ट के एसस्टी का टी वन का फ़र्स चेप्र है, बच्चों आप लोगों का चेप्र नमबर 10, सेप्रेट ऑफ नॉलिज बच्चों सब जब पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी कि सेप्रेट ओफ नॉलिज किसे कहेंगे नॉलिज तो हुआ, ऐलूम सेप्रेट में पहलाना हम अप आप लोम को किस तरह से पहलाएंगे ठेक, अर्ली हुमन्स अब यहां से स्टार्टिंग से देख लो अर्ली हुमन्स वेर अवर ऑफ मैनी थिंग्स जो अर्ली हुमन्स थे वो बहुत सारे चीजों के बारे में आगाह थे, जानकारी रखते थे बर्ड तेकुल पास दिया नॉलिज और्ली अनली लेकिन वो लोग क्या करते थे अपने जो नॉलिज होता था उनके पास जो अलॉम होता था वो एक दूसरे से किस तरह से पास करते थे और्ली मिन जबानी वो लोग पास करते थे लेटर दीरे-दीरे दीरे-दीरे उनको महसूस हुआ उनको जरूरत पड़ा कि जो उनके पास नॉलिज है उसका क्या होना जरूरी है एक रिकॉर्डिंग होना जरूरी है फिर सो इसी लिए दे डेवलप दा आर्ट अफ मेकिंग साइन symbols by drawing, painting and writing दीरे-दीरे उन्होंने क्या किया अपने knowledge को किस तरह से उन्होंने develop किया art की through जैसे sign बनाना, symbol बनाना sign और symbol का उन्होंने use किया जैसे drawing, painting और writing की through जैसे आप लोग देखते ही हो हम कहीं जाते हैं या रास्ते में कहीं जाते हैं कहीं पर arrow इस तरह से sign symbol दूना जर्चिन देए इस तरह से arrow लगा हुआ होता है या कभी नीचे downwards की तरह, कहीं awards की तरह कहीं symbol आप लोगों को नजर आता है खास कर इस तरह से बना हुआ होता है यहां पर cross का निशान लगाया होता है दून गामा जर्चिन science symbol इस से हमें इस sign से हमें पता चलता है कि रास्ता इस सेंबल से इस से हमें पता चलता है यह सारे drawing को early human beings इस तरह के science symbol कर यूज करते थे किस के दूर ड्राइंग बना के painting बना के writing से ठीक है तो इस symbol का मतलब है कि यह क्या है danger है यह क्या है danger है यह सारे ऐसे ऐसे science symbol थे जो early humans क्या करते थे use करते थे ठेक है बच्चों इसके बाद देख लो development of writing इसके बाद क्या है development of writing writing में किस तरह से development हुआ किस तरह से तरके आना शुरू हुआ इसमें हम लिखेंगे देखेंगे early form of writing mainly represented pictures of object जो पहले time के जो writing होते थे वो क्या होते हैं कि किसी चीज को किसी चीज का picture बना के उसको represent करते थे लोग writing क्या थे उस time पे जिस तरह से अभी हमें हम सारे जो भी words होते हो हम आसानी से हम लिख पाते हैं लेकिन पहले time पे क्या होते थे जो early writing था वो क्या करते थे किसी चीज को for example यहां पे किसी चीज को बनाते थे किसी चीज को अपने किसी चीज को बनाया यहां पे for example तो एक flower बनाया इस तरह से किसी चीज को बनाते थे और उस चीज के picture को बनाते थे और वो अपना राइटिंग पिक्चिर के थू क्या करते थे रिप्रेजेंट करते थे ठीक है इट इस कॉल पिक्टोग्राम उससे हम क्या कहेंगे पिक्टोग्राम कहेंगे देखो बच्चों पिक्टोग्राम पिक्टोग्राम किसे कहेंगे पिक्टोग्राम हम कहेंगे किसी पिक्टोग्राम मैं आप लोगों को समझाओंगे पिक्टोग्राम हम उसको कहेंगे किसी चीज के पिक्चर को रिप्रेजेंट करना किसी चीज को चीज को पिक्चर के थूर रिप्रेजेंट करना उसे हम क्या कहेंगे pictogram कहेंगे किसी चीज को for example यहां पर मैं आप लोगों को बनाऊंगी for example मुझे किसी को बोलना है कि flower flower या रोज या कुछ बोलना है तो मुझे यहां पर मैं सबसे पहले क्या करूंगी बनाऊंगी ठीक है flower मैंने बनाया यह क्या है एक picture है जो हमने represent किया जो हमने दिखाया early human writing क्या करते थे development of writing दीरे दीरे क्या हुआ था early form of writing पहले writing क्या करते थे पहले किसी चीज को अगर किसी चीज की picture मलब चीज अगर नजर आया तो उसका picture बनाना और उसी picture को क्या करना represent करना उसको हम क्या कहते हैं पिक्टोग्राम केहते हैं पता चला बच्चों पिक्टोग्राम किसे कहते हैं किसी चीज के picture को चीज चीज चीजी नक्षा चोसे मत्तर स्तंचस पो represent बाचा किसी को दिखाना picture के लिए तो अपने writing को बताना उससे हम क्या कहेंगे pictogram कहेंगे people drew pictures of object they saw in their surrounding अब लोग किस तरह के picture बनाते थे लोग जो अपने surroundings में people drew pictures of object they saw in their surrounding लोग क्या करते थे पहले टाइम में जो अपने surroundings में अपने irigiri जो भी उनको object नजर आता था जो भी सामान उनको नजर आते थे वो क्या करते हैं उसी सामान का उसी सामान का वो लो क्या बनाते थे पिक्चर बनाते थे उसी को हम क्या कहेंगे पिक्टोग्राम कहेंगे पिक्टोग्राम किसे कहेंगे जरना का तो पिक्टोग्राम किसी अबचेक्ट को पिक्चर के थ्रूर रिप्रेजेंट करना उसे हम पिक्टोग्राम कहते हैं और लोग क्या करते थे कि अपने सराउंडिंग्स में जो भी अबचेक्ट उनको नजर आता था उसी का वो लोग अबचेक्ट पिक्चर बनाते थे इसी को हम क्या कहेंगे पिक्टोग्राम कहेंगे ठीक है बेटा आया समझ में अब लोग उनको फिर इसके बाद देखो another early form of writing सिर्फ पिक्टोग्राम ही नहीं दूसरा form of writing भी था was the ideogram जिसको हम क्या कहते हैं ideogram कहते हैं अब देखो ideogram किसे कहेंगे ठीक है in the ideogram अब ideogram में होता क्या है the idea was explained in a shape like picture इस ideogram में क्या होते हैं हम अपने ideas को share करते है ideas को shape देते हैं picture के दूँ ठीक है ideogram में क्या होता है जबना ideogram में हम अपने idea को shape देते हैं shape अपने idea को shape दे कि उसे एक picture के दूँ क्या करते हैं explain करते हैं उसे हम क्या कहते हैं ideogram कहते है the Chinese and Japanese used ideogram ज्यादा तर ये ideogram को यूज करते हैं जो चाइनीज के और जैपनीज के लोग होते थे वो लोग आइडियोग्राम का यूज करते थे बच्चों आप लोगों को नीचे भी यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ यहाँ पे आप लोगों को एक बोक्स नजर आ रहा है यह है आइडियोग्राम अपने आइडिया को वो लोग एस अब पिक्चर के थूँ यहाँ पे क्या कर रहे हैं यह लोग रिप्रेजेट कर रहे हैं इसे हम क्या कहेंगे आइडियोग्राम देखो बच्चो हमने development of writing में हमने दो तरह के writing पढ़े एक है pictogram दुसरा है ideogram pictogram किसे कहेंगे pictogram किसी object को picture के थूर रिप्रेजन करना उससे हम pictogram कहेंगे और pictogram में लोग क्या चीज यूज़ करते थे अपने surroundings में जो भी उनको objects मिलता था उसी objects को वो लोग picture बनाते थे ठीक है अपने surroundings में जो भी object जो भी सामान उनको नज़र आता था उसी को वो लोग picture बना के का करते थे रिप्रेजन करते थे दिखाते थे उससे हम कहेंगे pictogram अब देखो दूसरा form of writing क्या है ideogram ideogram में ने क्या कहा? ideogram हम उसे कहेंगे ideogram में क्या होता है? अपने idea को explain करना idea मलब अपनी दिमाग आइडिया यह हो चिंदे हमारे दिमाग में idea आता न उस idea को एक शकल देना picture के थो शकल देना उसे हम क्या कहेंगे? ideogram कहेंगे और यह ideogram ज्यादा तर कहां पर use होता था? Chinese और Japanese में यह ज्यादा तर ideogram use होते थे idea को क्या करना? shape देके picture बना के explain करना उसे हम ideogram कहते हैं नीचे यहाँ पर बच्चों आपको box में भी दिया गया है इस तरह से shape अपने ideas का क्या देके यहाँ पर हमने shape बनाया हुआ है उसे हम क्या कहेंगे? ideogram कहेंगे I hope बच्चों आप लोगों को समझ में आया होगा आज की लिए इतना काफी है इंशाला नेक्स वीडियो में हम फिर से मिलेंगे तब तक आप लोग मैंने जितना आप लोगों को आज पढ़ाया उतना आप लोग गर पे आराम से पढ़ लीजे तब तक के लिए